जय माता दी फ्रेंड्स तो आज हम साबूदाने की खिचड़ी बनाएँगे। इसके लिए आप साबूदाना ले लीजिए, चाहे चाहे पतला वाला हो या बड़ा वाला हो, कोई भी हो, उसको ले के अच्छे से दो तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लीजिए। वॉश करने के बाद इसको आप पूरा पानी डालकर फूलने के लिए रख दीजिए ताकि ये अच्छे से फूल जाए। यहाँ मूंगफली लेंगे, आलू, टमाटर, धनिया, मिर्च और साबूदाना हमारा फूल चुका है। कढ़ाई रखेंगे, कढ़ाई में हम घी डालेंगे, उसमें मूंगफली डालकर मूंगफली अच्छे से भूजेंगे। मूंगफली को स्लो गैस पे ही भूजेंगे, नहीं तो जल जाएगी। इसको आराम आराम से फ्राई कर लें। मूंगफली हमारी पक गई है, हम इसको बाहर निकाल लेंगे कढ़ाई से। फिर कढ़ाई में आप थोड़ा सा घी डालिए और इसमें जीरा, थोड़ा सा मैंने कड़ी पत्ता लिया है और मिर्च, इसको डाल दीजिए। ये सब गर्म हो जाए, जीरा चटकने लगे और मिर्च पक जाए, फिर इसमें जो मैंने आलू कट की थी, आलू को भी इसमें डाल दीजिए और आलू को स्लो गैस करके अच्छे से पका लीजिए। यहाँ आलू हमारी पक गई है। फिर मैंने यहाँ पे टमाटर डाल दिया। टमाटर अच्छे से गल जाए, इसके साथ आप तुरंत नमक ऐड कर दीजिए, व्रत में खाने वाला नमक। बस इसको भी आप ढक के अच्छे से पका लीजिए। ढक ढक कर स्लो गैस करके आराम से पकाइएगा, कोई जल्दबाजी नहीं है। फिर साबूदाना जो फूला है हमारा, उसका पानी हम छान लेंगे पानी से इसको। साबूदाने भी इसमें ऐड करके इसको भी आप धीरे धीरे हल्के हाथों से चलाते रहें। ये साबूदाना थोड़ा सा कढ़ाई में पकड़ता है, चिपकता है, बट आप धीरे धीरे इसको छुड़ाते रहिए और पकाते रहिए। और बस जैसे देखिए हम इसे छुड़ा छुड़ा के इसको पका रहे हैं। आप इसको खूब देर तक भूंजें ताकि इसमें एकदम सोनापन आए। फिर जो मैंने मूंगफली फ्राई करके रखी है, इसमें मूंगफली भी ऐड कर लेंगे। मूंगफली को भी साबूदाने और आलू में अच्छे से मिला लेंगे और इसको आराम आराम से भूजिएगा और थोड़ा टाइम दे के भूजिएगा ताकि ये खाने में अच्छी लगे। और एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा, ये बहुत अच्छा लगता है और बहुत टेस्टी होती है। फिर हमने धनिया पत्ता कट करके रखा है, अब इसमें धनिया पत्ता भी ऐड कर लेंगे। इससे टेस्ट बढ़ जाता है तो आप ज़रूर डालें, अगर ना हो तो कोई बात नहीं, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और इसमें आधा नींबू गार दें। बस आपका साबूदाना खिचड़ी रेडी है। Thank you.